हेलो स्टूडेंट्स, मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel sci fi study में। स्टूडेंट्स, आज की इस Video में हम लोग कक्षा 10 त्रिकोणमिति के परिचय का प्रश्नावली 8A का पार्ट 2 हल करने वाले हैं। पिछली Video में स्टूडेंट्स प्रश्न नंबर 16 तक पूरा कंप्लीट कर चुके थे। स्टूडेंट्स, अगर पीछे की आप कोई भी Video देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से पीछे की Video आप देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ पे जो भी सिलेबस आपको कंप्लीट करवाया जा रहा है वह न्यू सिलेबस 2024-25 के हिसाब से आपको कंप्लीट करवाया जा रहा है। आइए Video को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर 17 है, यदि tan थीटा बराबर ए बटे में बी तो सिद्ध कीजिए कि बी सेक थीटा बटे में ए कोसेक थीटा बराबर 1। देखिए, प्रश्न में आपको tan थीटा का मान दिया हुआ है और आपको यह दिखाना है कि बी सेक थीटा बटे में ए कोसेक थीटा बराबर 1 होगा। तो देखिए, इस क्वेश्चन को हल करने के लिए आप चाहें तो इसकी सहायता से आप एक समकोण त्रिभुज बनाकर दो मान यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है ना, लंब और आधार, यह लंब है या आधार है। tan थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार, तो लंब और आधार तो दिए हुए हैं, तो आप उसकी सहायता से कर्ण का मान निकाल लेंगे और सेक और कोसेक निकाल कर वहां पे मान रखकर आप उसको कैलकुलेट कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा। दूसरा तरीका यह है कि इनको साइन और कॉस के रूप में तोड़कर और वहां पे यह टेन के रूप में हो जाएंगे, वहां से टेन थीटा का मान रख देंगे। तो आइए इसी मेथड से हल करते हैं। यहाँ पे यहाँ पे इसको टेन के रूप में कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहले जो चीजें दी गई हैं उसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे दिया है, ठीक है, दिया है, दिया है। तो देखिए दिया क्या है, टेन थीटा बराबर ए बटे में बी, टेन थीटा बराबर ए बटे में बी, ठीक है। सिद्ध क्या करना है, देखिए यहां पे लिखेंगे सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। सिद्ध क्या करना है, देखिए बी सेक थीटा बटे में A cosec theta, B sec theta बटे में ए कोसेक थीटा बराबर 1, ठीक है। अब यहां पे देखिए, यहां पे बराबर के इधर यह लेफ्ट हैंड साइड है और यह राइट हैंड साइड है, बराबर के इधर राइट हैंड साइड है, ठीक है। तो अब यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड को लेकर चलेंगे और हल करके राइट हैंड साइड के बराबर दिखाएंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं left hand side L H S. तो लेफ्ट हैंड साइड क्या दिया हुआ है, देखिए बी सेक थीटा बटे में ए कोसेक थीटा, ठीक है। अब यहां पे सेक को और कोसेक को, सेक को कॉस के रूप में तोड़ देंगे और कोसेक को साइन के रूप में। तो देखिए इसको तोड़ेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए यहां से, यहां से बी तो ऐसे ही रहेगा, सेक थीटा होता है एक बटे में कॉस थीटा, ठीक है। तो बी इंटू यहां पे एक बटे में कॉस थीटा, फिर क्या है ए इंटू कोसेक थीटा होता है एक बटे में साइन थीटा, तो एक बटे में साइन थीटा, ठीक है। अब यहां पे देखिए, यह जब इस रूप में होता है तो इसका रेसिप्रोकल हो जाता है। क्या हो जाता है? रेसिप्रोकल हो जाता है, ठीक है। इसका क्या हो जाता है? रेसिप्रोकल। तो अब इसका जो है क्या हो जाएगा? रेसिप्रोकल हो जाएगा। देखिए यह ऊपर चला जाएगा और यह ए जो है हर में ही रहेगा, तो यह हो जाएगा आपका देखिए बी बटे में ए, ठीक है, इंटू साइन ऊपर चला जाएगा तो यह साइन थीटा और बटे में कॉस थीटा, ठीक। अब यहां पे देखिए साइन थीटा बटे में कॉस थीटा, साइन बटे कॉस होता है टेन, तो बी बटे में ए इंटू, या यहां इंटू का मतलब गुणे, साइन थीटा बटे में कॉस थीटा बराबर टेन थीटा, और टेन थीटा का मान आपको दिया हुआ है ए बटे में बी, तो यहां से मान रख देंगे। देखिए यहाँ पे बी बटे में ए गुणे टेन थीटा के स्थान पे यहां से मान रख देंगे ए बटे में बी। अब देखिए ए से ए कट गया, बी से बी कट गया, और यह क्या आ गया देखिए ए से ए से ए में भाग दिया तो वन आया, बी से बी में भाग दिया तो वन आया, वन और वन का मल्टीप्लाई होगा तो वन ही आएगा। और हमें यही सिद्ध करना था। देखिए राइट हैंड साइड में क्या है, वन है, तो यहां पे लिख देंगे बराबर राइट हैंड साइड, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर 18 है, यदि कॉस ए बराबर चार बटे में पांच तो सिद्ध कीजिए कि टेन ए बटे में one plus tan square A बराबर साइन ए बटे में सेक ए, ठीक है। अब यहां से देखिए इसको हल करते हैं। यहां पे हमें क्या दिया हुआ है, देखिए हमें दिया हुआ है, दिया है यहां पे, यहां पे लिख लेते हैं दिया है, दिया है, क्या दिया हुआ है, कॉस ए बराबर चार बटे में पांच। यहां पे लिख देते हैं कॉस ए बराबर चार बटे में पांच, ठीक है। सिद्ध क्या करना है उसको लिख लेते हैं। यहां पे लिखते हैं सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, सिद्ध क्या करना है, देखिए सिद्ध करना है टेन ए बटे में, टेन ए बटे में one plus tan square A बराबर साइन ए और बटे में सेक ए, सेक ए। देखिए कॉस थीटा जो होता है वह होता है आधार बटे कर्ण, ठीक है। कॉस थीटा क्या होता है, आधार और बटे में कर्ण।
तो यहाँ पे देखिए यह चार जो है आधार हो गया, पांच कर्ण हो गया, जैसा कि यहाँ पे चित्र में हमने दिखाया हुआ है। अब हमारा काम है कि यहाँ पे लंब की वैल्यू निकाल लें, यानी बीसी का मान ज्ञात कर लें। उसके बाद यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड लेंगे तो टेन ए निकाल लेंगे, ठीक है, और उसके बाद इसको हल कर लेंगे। ठीक, तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं। ठीक है, अब यहाँ से पाइथागोरस प्रमेय से इसको हल करते हैं। पहले हम बीसी का मान ज्ञात कर लें। तो अब यहाँ पे लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से क्या हो जाएगा, देखिए बीसी स्क्वायर बराबर, बीसी स्क्वायर बराबर AC square minus A B square, AC square minus A B square. AC की वैल्यू क्या है आपका, पांच है, तो पांच का स्क्वायर माइनस यहाँ पे ए बी का मान क्या है चार, तो चार का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर क्या हो जाएगा पच्चीस, चार का स्क्वायर सोलह, पच्चीस में से सोलह जाएगा तो नौ। हमें बीसी का मान लेना है तो वर्गमूल ले लेंगे, बीसी बराबर हो जाएगा, जब स्क्वायर उधर भेजेंगे तो इस पे रूट लग जाएगा और यह तीन का स्क्वायर होता है। ठीक है, तो बीसी का मान आ गया आपका तीन, यानी यह आपका तीन आ गया। अब देखिए यहां से टेन ए निकाल लेते हैं, क्या यहाँ पे टेन ए, तो देखिए यहाँ पे टेन ए बराबर क्या होगा, देखिए टेन ए बराबर टेन होता है आपका लंब बटे आधार, तो यहाँ पे लंब बीसी है और आधार ए बी है, तो बीसी का मान क्या है तीन और ए बी का मान क्या है चार, तो तीन बटे चार। ठीक है, लंब बटे आधार हो गया। अब हमें और किसकी जरूरत है, टेन का मान हो गया, यहाँ पे साइन चाहिए और सेक चाहिए, तो साइन हमें मिल जाएगा, सेक का मान हम कॉस की सहायता से भी ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे साइन ए, साइन ए होगा, साइन होता है आपका लंब बटे कर्ण, तो लंब यहाँ पे क्या है बीसी है यानी तीन, और कर्ण क्या है एसी यानी पांच, तो तीन बटे पांच। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए यहां से, यहां से हम सेक का मान ले लेते हैं। तो देखिए सेक जो है, सेक ए, सेक का मान आप दो तरह से ले सकते हैं, या तो इसका उल्टा कर दीजिए, क्योंकि सेक जो है कॉस का उल्टा होता है, तो यह पांच बटे चार हो जाएगा, पांच बटे चार, या आप इस चित्र की सहायता से भी ले सकते हैं। सेक थीटा बराबर हो जाएगा कर्ण बटे आधार, तो कर्ण आपका यह है तो पांच हो गया और आधार यह है तो चार हो गया। अब यहां से हम लोग लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, क्या लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड। तो यहां पे लिखते हैं, देखिए लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, टेन ए बटे में वन प्लस टेन स्क्वायर है, तो यहां पे लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड बराबर टेन ए बटे में one plus tan square A, टेन स्क्वायर ए, यह लेफ्ट हैंड साइड में हमने ले लिया, ठीक है। अब यहाँ पे मान रखते हैं, देखिए यहाँ पे मान रखते हैं तो टेन ए का मान क्या आया है, तीन बटे चार बटे में वन प्लस तीन बटे चार। इसको हल करेंगे तो यह तीन बटे में चार और यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, इसका इसमें गुणा हो जाता है, यानी चार एक कम चार, तो चार आप प्लस तीन बटे में चार, जैसे एलसीएम लेकर आप हल करते हैं वैसे ही है, चार से चार कट जाएगा, यहाँ पे क्या बचा तीन और चार और तीन सात, यानी तीन बटे सात। अब यहां से हम लोग ले लेंगे राइट हैंड साइड, दोनों के मान को बराबर दिखा देंगे तो सिद्ध हो जाएगा। तो यहां पे लेंगे right hand side, right hand side हो जाएगा साइन ए बटे में सेक ए। तो यहां पे लिखेंगे राइट हैंड साइड क्या है, साइन ए बटे में सेक ए। अब यहां पे मान रखते हैं, साइन ए का मान देखिए क्या है, साइन ए का मान है तीन बटे में पांच, तो यहां पे रख देंगे तीन बटे में पांच। सेक ए का मान है पांच बटे में चार, पांच बटे में यहाँ पे चार, ठीक है। अब यहां से देखिए इसको हल करते हैं, अब इसको हल कर लेंगे, ठीक है। तो अब देखिए हल करेंगे, यहाँ पे एक चीज छूट गया है स्टूडेंट्स, देखिए टेन स्क्वायर ए है तो यहाँ पे इसका स्क्वायर करना था, तो इसका स्क्वायर करेंगे, देखिए तीन तिरी के नौ हो जाएगा यह, इसका सोल्यूशन यहाँ पे एक बार देख लीजिए, हल्का सा मिस्टेक हो गया यहाँ पे। देखिए तीन बटे चार बटे में एक प्लस यहाँ पे तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह, ठीक है, तो नौ बटे में सोलह, सोलह का इसमें गुणा हो जाएगा तो यह हो जाएगा तीन बटे में चार, और यहाँ पे सोलह का एक में गुणा तो सोलह और यह नौ जुड़ जाएगा जैसे यहाँ पे हुआ था, तो सोलह और नौ हो जाएगा पच्चीस बटे में सोलह। अब इसको हम हल करेंगे तो तीन बटे चार और यह रेसिप्रोकल हो जाएगा, यानी यह अंश में चला जाएगा यह हर में, तो यह सोलह और बटे में पच्चीस, यानी उल्टा हो जाएगा, चार चौके सोलह और यहाँ पे चार चौके सोलह, चार तिहाई बारह, अब यह क्या हो गया आपका चार तिहाई बारह और यहाँ पे पच्चीस, ठीक है। यहाँ पे देखिए चार चौके सोलह तो चार हो गया, यहाँ पे तीन है तो चार तिहाई बारह, बारह बटे में पच्चीस, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब यहाँ पे देखिए इसको हल करते हैं, साइन ए बटे में सेक ए, साइन ए का मान तीन बटे में पांच और सेक ए का मान पांच बटे में चार, यह आपका क्या है पांच बटे में चार। अब इसको हल करते हैं तो देखिए तीन बटे में पांच और यह क्या हो जाएगा चार ऊपर चला जाएगा और पांच नीचे ही रह जाएगा, इस टाइप से चार बटे में पांच गुणा कर लेंगे, चार तिहाई बारह, तो बारह बटे में पच्चीस। तो यहाँ पे दोनों मान बराबर आ गए, तो अब यहाँ पे लिख देंगे लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। देखिए यहाँ भी बारह बटे में पच्चीस, यहाँ भी बारह बटे में पच्चीस, तो लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। यही आपको सिद्ध करना था, दोनों को बराबर हमने दिखा दिया तो यह सिद्ध हो गया। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर 19 है, यदि साइन थीटा बराबर एक बटे में दो तो सिद्ध कीजिए कि three sine theta minus four sine cube theta बराबर वन। ठीक है, तो अब आइए इस प्रश्न को हल करते हैं, देखते हैं इसको। देखिए यहाँ पे जो दिया हुआ है उसको सबसे पहले लिख लेते हैं। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया है साइन थीटा बराबर एक बटे में दो, तो यहाँ पे लिखते हैं दिया है, दिया है, क्या दिया हुआ है देखिए, साइन थीटा बराबर एक बटे दो। ठीक है, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है three sine theta minus four sine cube theta बराबर वन। तो यहां से ले लेंगे लेफ्ट हैंड साइड। ठीक है, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड को लेकर हल करते हैं, तो यहाँ पे left hand side, left hand side बराबर three sine theta minus four sine cube theta. ठीक है, अब यहां से मान रख देते हैं, यहां से मान रखकर और इसे हल कर लेते हैं। तो देखिए मान रखते हैं यहाँ पे, तो यह क्या हो जाएगा देखिए थ्री मल्टीप्लाई साइन थीटा का मान है एक बटे दो माइनस फोर साइन थीटा का मान है एक बटे दो, यह क्यू है तो एक बटे दो का क्यू। ठीक है, इसको हल करते हैं और सरल करते हैं तो यह तीन बटे में दो माइनस, यहाँ पे देखिए चार गुणे, यह जो क्यू होगा जब तीन पावर होगा तो दो पे पावर तीन का मतलब कि हो जाएगा यह दो दूनी चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, तो यह क्या हो गया तीन बटे दो, यह एक बटे दो। जब हर समान होते हैं तो अंश माइनस है तो माइनस हो जाएंगे, यहाँ पे हर दोनों का दो हो गया। ठीक है, तो तीन में से एक गया एक, ठीक है, तीन में से एक गया दो, दो बटे में दो कट होकर एक आ जाएगा। और आपको राइट हैंड साइड में क्या दिखाना था, एक ही दिखाना था। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या लिख देंगे, एक आ गया आपका, यहाँ पे देखिए बराबर में एक आया तो यहाँ पे लिख देंगे बराबर राइट हैंड साइड। यही आपको क्या करना था, सिद्ध करना था। यहाँ पे देखिए राइट हैंड साइड में एक आ, आया हुआ है। ठीक है, यही आपको मतलब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपस में क्या हो गई, बराबर हो गई। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर 20 है, यदि साइन ए बराबर एक बटे में तीन तो निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। Cos A into cosec A plus tan A into sec A. देखिए आपको दिया क्या है, यहाँ पे साइन ए का मान आपको दिया हुआ है। ठीक है, साइन ए का मान दिया हुआ है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं साइन, साइन ए बराबर एक बटे में तीन। और साइन क्या होता है, साइन होता है आपका लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लंब यानी वन है, यहाँ पे चित्र में देखिए, और कर्ण आपका तीन है। हमें यहाँ पे ए बी का मान निकाल लेना है और ए बी का मान निकालने के बाद इन सभी मानों को ज्ञात करके और उसमें मान रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ए बी का मान ज्ञात करते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। त्रिभुज ए बी सी में यहाँ पे लिख सकते हैं त्रिभुज ए बी सी, यह एक समकोण त्रिभुज है। त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है, यहाँ पे लिख सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय से क्या होगा। यहाँ पे देखिए ए बी स्क्वायर बराबर होगा, ए बी स्क्वायर बराबर होगा A C square minus B C square, A C square minus B C square. मान रख देते हैं यहाँ पे, ए सी का मान है तीन, तो तीन का स्क्वायर माइनस बी सी का मान आपका है एक, तो एक का स्क्वायर, ठीक है। तीन का स्क्वायर यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए तीन का स्क्वायर नौ माइनस एक का स्क्वायर एक ही रहेगा, नौ में से एक गया आठ, तो यह तो हो गया ए बी स्क्वायर का मान, ठीक है। हमें ए बी का मान चाहिए तो यहां से इसका अगर वर्गमूल लेंगे तो आठ को हम क्या लिख सकते हैं, दो दूनी चार दूनी आठ, दो दूनी चार दूनी आठ। हमें ए बी का मान चाहिए तो अब यह जब स्क्वायर हटाएंगे तो यह रूट में हो जाएगा, और रूट में होगा देखिए इस रूप में हो जाएगा आपका इस टाइप से दो गुणे दो गुणे दो, तो इसका जोड़ा बन जाएगा, तो यह बाहर निकल जाएगा, यानी दो करड़ी में दो, टू रूट टू, यह ए बी का मान आ गया, यानी यह मान आपका आया टू रूट टू। अब यहाँ पे हमें कॉस का, टेन का, सेक का, कोसेक का, इन सभी का मान ज्ञात कर लेना है। तो चलिए कॉस का मान ज्ञात करते हैं। तो कॉस ए, कॉस ए बराबर कॉस होता है आपका आधार बटे कर्ण, ठीक है। तो आधार यहाँ पे क्या है, ए बी है, और कर्ण आपका है ए सी, यानी ए बी बटे में ए सी। तो ए बी का मान आपका दिया हुआ है टू रूट में टू, ठीक है, और ए सी का मान आपका दिया हुआ है थ्री, ठीक है। तो यह कॉस ए का मान हो गया। अब देखिए सेक ए का मान निकाल लेते हैं, यहाँ पे कोसेक ए का, तो कोसेक ए, तो कोसेक जो है साइन का उल्टा होता है, यानी एक बटे तीन है तो यह हर वाला अंश में कर देंगे, अंश वाला हर में, तो यानी तीन बटे एक, और एक से भाग देंगे तीन में तो तीन ही रहेगा, तो यहाँ पे एक बटे में लिखे ना लिखे बातें कही है, यह कोसेक ए हो गया। टेन निकाल लेते हैं यहां से, टेन ए, टेन ए, तो टेन होता है आपका लंब बटे आधार, तो लंब यहाँ पे बीसी है और आधार आपका ए बी है, तो यह हो जाएगा आपका एक बटे में टू रूट टू। फिर आपको किसका निकालना है, सेक का निकालना है, सेक ए, सेक कॉस का उल्टा होता है, तो यह हो जाएगा आपका तीन बटे में टू रूट टू, इसको ऊपर कर देंगे और इसको नीचे कर देंगे तो उल्टा हो जाएगा, ठीक है। सभी मान आ गए। अब हमें क्या करना है, मान ज्ञात करना है। मान किसका ज्ञात करना है, देखिए मान हमें ज्ञात करना है cos A cosec A plus tan A sec A का। यहां पे देखिए लिख लेते हैं cos A into Cosec A plus tan A into sec A, ठीक है। अब यहां से सभी मानों को यहां पे रख देते हैं। कॉस ए का मान देखिए क्या आया हुआ है, कॉस ए का मान आया हुआ टू रूट टू बटे में तीन, तो यहां पे रख देते हैं टू रूट टू बटे में थ्री, यहाँ पे इंटू का मतलब मल्टीप्लाई। कॉस ए का मान क्या आया हुआ है थ्री प्लस टेन ए का मान क्या आया हुआ है one upon two root two गुणे सेक ए का मान क्या आया हुआ है three upon two root two. Three से थ्री यहां पे कट गया, यहां पे देखिए अब क्या आया, देखिए टू रूट टू, ठीक है, प्लस यहां पे देखिए तीन बटे में, यहां पे देखो इन दोनों का गुणा हो जाएगा तो दो का गुणा दो में होगा तो चार हो जाएगा, और रूट टू और रूट टू का गुणा होगा तो यह रूट फोर और रूट फोर का जो वर्गमूल होगा वह टू हो जाता है, ठीक है, क्योंकि फोर जो है टू का स्क्वायर है, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई टू, ठीक है। अब इसको और हल करते हैं तो यहां से यह क्या हो जाएगा, देखिए टू रूट टू, ठीक, प्लस तीन और यह बटे में चार दूनी आठ, ठीक है, चार दूनी आठ। अब यहां से जब इसको एलसीएम लेकर सॉल्व करेंगे तो इसका इसमें गुणा हो जाएगा, ठीक है, तो यह हो जाएगा आठ दूनी सोलह, सोलह रूट टू प्लस थ्री और पूरे के बटे में क्या हो जाएगा एट। यही आपका क्या हो जाएगा मान हो जाएगा और यही आपका आंसर है, ठीक है, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर इक्कीस है, थर्टीन साइन ए बराबर ट्वेल्व, तो sec A minus tan A का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब यहां पे देखिए, यहां पे आपको दिया हुआ है, तो यहां पे साइन ए का अगर मान निकालेंगे तो क्या होगा, साइन ए बराबर क्या हो जाएगा, यह ट्वेल्व है, थर्टीन को इधर भेजेंगे तो बटे में चला जाएगा, यानी बारह बटे में तेरह, ठीक है, बारह बटे में तेरह। अब साइन क्या होता है, साइन होता है लंब बटे कर्ण, तो यह लंब हो गया, यह कर्ण हो गया, बारह लंब और तेरह कर्ण। यहां से हम मान निकाल लेंगे ए बी का पहले, ठीक है, यहां पे लिख देते हैं लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण, तो लंब बारह हो गया और कर्ण आपका तेरह हो गया। अब यहां से ए बी का मान निकालते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है और इस पे पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, तो यहां पे लिख लेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से यहां से देखिए ए बी स्क्वायर बराबर क्या होगा, ए बी स्क्वायर बराबर A C square minus B C square, A C square minus B C square. अब यहां से मान रखेंगे, देखिए ए सी का मान आपका क्या है, ए सी का मान है तेरह, तो यह हो जाएगा तेरह का स्क्वायर माइनस बी सी का मान आपका है बारह, तो यह हो जाएगा बारह का स्क्वायर, इधर ए बी स्क्वायर। अब यहां से स्क्वायर सरल करते हैं तो यहां से देखिए तेरह का स्क्वायर आपका क्या हो जाता है एक सौ उनहत्तर माइनस बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, माइनस कर देते हैं, नौ में से पाँच गया, नौ में से चार गया पाँच, और यहाँ पे छह में से चार गया दो, एक में से एक गया जीरो, तो यह तो हो गया ए बी स्क्वायर का मान पच्चीस। हमें ए बी का मान चाहिए तो इस पे क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा, रूट में पच्चीस और इसका वर्गमूल होता है पाँच, तो यह तो आपका हो जाएगा पाँच हो जाएगा। ठीक है, अब हमें, अब यहां से हम सेक ए और टेन ए दोनों का मान निकाल कर और इसमें रख देंगे और इसको हल कर लेंगे। तो देखिए अब यहां पे सेक ए का मान क्या होगा, सेक ए, सेक होता है आपका, सेक जो है कॉस का उल्टा होता है, तो कॉस होता है आधार बटे कर्ण, तो सेक हो जाएगा कर्ण बटे आधार। तो कर्ण इसमें क्या है, कर्ण एसी है और आधार ए बी है, तो एसी का मान तेरह और ए बी का मान पांच, यानी तेरह बटे में पांच, तेरह बटे में पांच, यह हो गया आपका सेक का कर्ण बटे आधार। ठीक है, अब आपको क्या निकालना है, टेन ए का मान, तो यहाँ पे tan A, tan A, tan A क्या हो जाएगा, टेन होता है आपका लंब बटे आधार, तो लंब यहाँ पे बीसी है और आधार आपका ए बी है, बीसी का मान है बारह और ए बी का मान है पांच, तो बारह बटे में पांच। ठीक है, हमें मान किसका ज्ञात करना है, देखिए हमें मान ज्ञात करना है sec A minus tan A. देखिए किसका मान ज्ञात करना है, sec A minus tan A, इसका मान ज्ञात करना है। ठीक, अब यहां से मान रख देते हैं, ठीक है ना। अब देखिए मान यहां से रखते हैं तो यहां से क्या मिलेगा, सेक ए का मान क्या है, सेक ए का मान है तेरह बटे में पांच माइनस टेन ए का मान बारह बटे में पांच। अब यहाँ पे हर समान है तो अंश माइनस हो जाएगा, तेरह में से बारह गया एक और बटे में पांच, यानी sec A minus tan A का जो मान होगा, sec A minus tan A का जो मान होगा वह होगा एक बटे में पांच। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर बाईस है, यदि कॉस थीटा बराबर यम बटे में एन तो tan theta minus cot theta का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब यहां पे भी मान ज्ञात करना है तो देखिए कैसे हल करेंगे इसको, एक एक स्टेप को ध्यानपूर्वक समझिएगा। सबसे पहले आपको दिया हुआ है कॉस थीटा का मान, तो यहां पे लिख लेते हैं कॉस थीटा बराबर यम बटे में एन, कॉस थीटा बराबर यम बटे में एन। ठीक है, कॉस क्या होता है, कॉस होता है आधार बटे कर्ण, कॉस होता है आधार और बटे में कर्ण।
यानी यह यम जो है आधार हो गया, यन कर्ण हुआ, तो यम आधार इस चित्र में बीसी आधार है उसका मान यम और एसी कर्ण है उसका मान यन। हमें टेन और कॉट का मान ज्ञात करना है, उसके लिए हमें ए बी का मान ज्ञात करना पड़ेगा। तो यहाँ पे त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। आप लिख सकते हैं त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से देखिए पाइथागोरस प्रमेय से यहां से क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए बी का मान चाहिए तो ए बी स्क्वायर बराबर A C square minus B C square या सी बी स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा ए बी स्क्वायर बराबर ए बी स्क्वायर बराबर A C square minus B C square. A C, A C का मान है एन, तो एन का स्क्वायर माइनस बी सी का मान है आपका एम, तो एम का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए यहां से, यहां से हमें ए बी का मान चाहिए तो इस पे क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा। ए बी बराबर हो जाएगा रूट में N square minus M square, ठीक है। यह ए बी का मान हो गया, यानी यह जो मान हुआ आपका हो गया रूट में N square minus M square. अब यहां से हम टेन थीटा और कॉट थीटा का मान निकालते हैं, ठीक है। तो देखिए टेन थीटा क्या हो जाएगा, यहां से टेन थीटा बराबर टेन होता है आपका लंब बटे आधार, तो लंब आपका ए बी है और आधार आपका सी बी है। ए बी का मान आया है रूट में, रूट में N square minus M square, ठीक है, लंब हो गया, आधार आपका है एम, तो यह हो गया। अब आपको कॉट थीटा, तो टेन थीटा का उल्टा कॉट थीटा होता है, यहां पे हो जाएगा कॉट थीटा बराबर इसका उल्टा हो जाएगा, यानी यह एम और बटे में रूट में N square minus M square, N square minus M square, ठीक है। अब इसको हल कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे मान रखते हैं और हल कर लेते हैं, जिसका मान ज्ञात करना है उसको सबसे पहले लिख लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए किसका मान ज्ञात करना है, आपको ज्ञात करना है tan theta minus cot theta, ठीक है, tan theta minus cot theta. अब यहाँ पे मान रखते हैं, टेन थीटा का मान क्या है, रूट में, देखिए रूट में N square minus M square बटे में एम, कॉट थीटा का मान है एम बटे में रूट में N square minus M square, ठीक है। अब यहां पे देखिए यह क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा, यह जो है एलसीएम हो जाएगा एम एम और यह रूट में N square minus M square. अब यहाँ एम से एम कटा, अब देखिए इसका जो है अंश में गुणा होगा, तो अंश में गुणा होगा तो देखिए यह अभी N square minus M square है, अभी N square minus M square है, तो जब गुणा होगा तो यह रूट जो है क्या हो जाएगा, हट जाएगा। यह क्या हो जाएगा, N square minus M square minus, यहाँ पे देखिए यहाँ से यह कटेगा, यह बचा, यम का यम में गुणा तो यह यम स्क्वायर। यहाँ पे देखिए अब इसको और हल करेंगे तो क्या आ जाएगा, देखिए एन स्क्वायर माइनस यहाँ पे वन एम और यहाँ पे वन एम, दोनों माइनस में दोनों जुड़ जाएंगे, टू एम स्क्वायर बटे में एम और रूट में N square minus M square, ठीक है। और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यहाँ पे लिख देते आंसर। उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं स्टूडेंट। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर तेईस है, यदि कॉस ए बराबर पांच बटे में तेरह तो sine A minus cot A बटे में टू टेन ए का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कॉस ए क्या दिया हुआ है, इसको लिख लेते हैं। यहाँ पे कॉस ए, कॉस ए बराबर है पांच बटे में तेरह, और कॉस क्या होता है, आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए पांच आधार है और तेरह कर्ण है, तो यहाँ पे पांच आधार यानी ए बी आधार है और ए सी कर्ण। हमें साइन और कॉट का मान चाहिए और टेन का मान चाहिए, तो हम यहाँ पे सबसे पहले इसकी जरूरत पड़ेगी बीसी की। तो त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय से, यहाँ पे देखिए त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है, त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से क्या होगा, यहाँ पे देखिए बी सी स्क्वायर बराबर, बी सी स्क्वायर बराबर A C square minus A B square, A B square. A C का मान आपका है तेरह, तो तेरह का स्क्वायर माइनस ए बी का मान है पांच, तो पांच का स्क्वायर। यहां से हमें बी सी का मान मिलेगा, तेरह का स्क्वायर हो जाएगा एक सौ उनहत्तर और पांच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस। अब यहाँ पे एक सौ उनहत्तर में से पच्चीस जाएगा तो यह हो जाएगा आपका एक सौ चौवालीस। देखिए नौ में से पांच गया चार और छह में से दो गया चार और यह एक, एक सौ चौवालीस। हमें बीसी का मान चाहिए तो यह क्या हो जाएगा, जब स्क्वायर को उधर भेजेंगे तो रूट लग जाएगा, यानी बीसी बराबर यह हो जाएगा रूट में एक सौ चौवालीस।
और यह बारह का स्क्वायर होता है तो यह हो जाएगा बारह, यानी यह जो मान आया आपका बारह आ गया। ठीक है, अब हमें निकालना किसका मान है यह देखिए, हमें sec A minus cot A बटे में टू टेन ए। अब यहां से सबसे पहले हम साइन ए का मान निकालें, ठीक है, साइन ए का मान निकालते हैं। तो देखिए अब फिगर हमें सभी मान मिल गए यहाँ पे, तो साइन ए निकालते हैं यहाँ से सबसे पहले। तो साइन ए, साइन ए आपका होगा, साइन होता है लंब बटे कर्ण, तो लंब यहाँ पे बीसी है और कर्ण आपका एसी है, उसका मान बारह और यहाँ पे तेरह, बारह बटे में तेरह, यानी लंब बारह और कर्ण आपका तेरह, तो बारह बटे में तेरह। फिर कौन सा मान चाहिए हमें, टेन, टेन निकाल लेते हैं, कॉट उसका उल्टा कर देंगे, तो tan A, tan A, tan होगा लंब बटे आधार, तो लंब यहाँ पे बीसी आधार ए बी है, तो बारह बटे में पांच, बारह बटे में पांच। फिर क्या चाहिए, कॉट चाहिए, तो कॉट टेन का उल्टा होता है, तो कॉट हो जाएगा इसका उल्टा, यानी पांच बटे में बारह, पांच बटे में बारह। ठीक है, अब हमें किसका मान ज्ञात करना है उसको लिख लेते हैं यहाँ पे। तो मान हमें ज्ञात करना है sine A minus cot A बटे में two tan A, two tan A. तो साइन ए का मान क्या है, देखिए साइन ए का मान है बारह बटे में तेरह, बारह बटे में तेरह माइनस कॉट ए का मान है पांच बटे में बारह। ठीक है, साइन ए का मान बारह बटे में तेरह और कॉट ए का मान पांच बटे में बारह। अब यहां पे देखिए बटे में two multiply tan A, tan A का मान है बारह बटे में पांच। अब इसको हल करते हैं, तो यहां पे देखिए, यहां पे इन दोनों का एलसीएम लेंगे। ठीक है, तो एलसीएम देखिए यहां से क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे एलसीएम आपका तेरह और गुणे बारह, पूरा गुणा नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए तेरह से तेरह कटेगा, ठीक, यहाँ पे जब इसमें भाग देंगे तेरह से तेरह कट जाएगा, बारह बचा उसका गुणा अंश में, तो बारह का गुणा बारह में तो एक सौ चौवालीस माइनस यहाँ पे बारह से बारह कटा, तेरह का गुणा पांच में तो तेरह पचे पैंसठ, तो यह तो ऊपर वाले का हो गया। अब इसको बारह दूनी चौबीस, ठीक है, बारह दूनी चौबीस, तो यह हो गया चौबीस और बटे में पांच। ठीक है, और इसको हल करते हैं। तो अब यहाँ पे एक सौ चौवालीस में से पैंसठ को माइनस करते हैं। ठीक है, तो पैंसठ को माइनस करेंगे तो देखिए दस चार चौदह, चौदह में से पांच गया नौ, ठीक है, चौदह में से पांच गया नौ, फिर दस तीन तेरह, तेरह में से छह गया सात, ठीक, तो यह हो गया आपका सेवेंटी नाइन बटे में, अब बटे में आपका यहाँ पे क्या है तेरह गुणे बारह। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप अच्छी तरह समझ गए होंगे।
अब यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, यह पांच ऊपर चला जाएगा और चौबीस आपका नीचे आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे कोई किसी से कटने वाला नहीं है, ठीक है ना, यहाँ पे कोई किसी से कटने वाला नहीं है, तो गुणा कर लेंगे। अब गुणा करते हैं यहाँ पे, तो देखिए 79 में पांच का, तो पांच नवा पैंतालीस, यहाँ पे देख लीजिए पांच नवा पैंतालीस, ठीक है, पांच चार अस्सी, पांच सत्ते पैंतीस और चार उनतालीस, तीन सौ पंचानवे। ठीक है, अब इन दोनों का पहले गुणा करते हैं, तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे चलिए बारह और तेरह का गुणा करते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे तेरह दूनी छब्बीस, छः दो हासिल तेरह कम तेरह और दो पंद्रह, तो यह हो गया एक सौ छप्पन गुणे चौबीस। अब एक सौ छप्पन में चौबीस का गुणा करते हैं तो यह हो गया आपका तीन सौ पंचानवे, और इसमें जब चौबीस का गुणा करेंगे तो यह आपका हो जाएगा तीन हजार सात सौ चौवालीस। ठीक है, गुणा करके आप चेक कर सकते हैं तीन हजार सात सौ चौवालीस, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर चौबीस है। यदि tan थीटा बराबर चार बटे तीन तो सिद्ध कीजिए कि two sine theta minus three cos theta बटे में two sine theta plus three cos theta बराबर एक बटे में माइनस एक बटे में सत्रह। ठीक है, यह आपको दिखाना है। तो अब देखिए इसको हल करते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो चीजें दी गई है उसको लिख लेते हैं। यहाँ पे क्या है, देखिए दिया है, दिया है, दिया क्या है, देखिए टेन थीटा बराबर चार बटे में तीन, तो यहाँ पे लिख लेते हैं टेन थीटा बराबर चार बटे में तीन। हमें सिद्ध क्या करना है, देखिए हमें सिद्ध करना है कि two sine theta minus three cos theta बटे में two sine theta plus three cos theta. ठीक है, तो देखिए अब यहां पे यह बराबर आपको सिद्ध करना माइनस एक बटे में सत्रह। यहां से लेफ्ट हैंड साइड को लेकर चलेंगे और उसको हल करेंगे। तो देखिए यहां पे लिख लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड। तो लेफ्ट हैंड साइड में आपका क्या है, देखिए two sine theta minus three cos theta बटे में टू साइन थीटा माइनस नहीं प्लस थ्री कॉस थीटा।
ठीक है। अब यहां से हम क्या करेंगे, अंश और हर दोनों में से पहले हम अंश की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे कॉस थीटा कॉमन ले लेते हैं। अब देखिए कॉमन लेने से क्या फायदा होगा यह समझिएगा। यहाँ पे देखिए कॉस थीटा जब कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे कॉस थीटा कॉमन लेते हैं, जब कॉमन लेते हैं इसका मतलब कि उससे उन पदों में भाग देते हैं, ठीक। तो यहाँ पे टू तो रहेगा ही, अब यहाँ पे कॉस नहीं है साइन है, तो हमने कॉस थीटा कॉमन लिया तो साइन बटे में कॉस यहाँ पे भाग देंगे, इसमें साइन थीटा बटे में कॉस थीटा माइनस, यहाँ पे देखिए यहाँ से कॉमन लिए तो कॉस से कॉस कट गया, जब कॉस कॉमन लिए हैं तो, तो यह क्या बच जाएगा आपका थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए नीचे भी वैसे ही करेंगे, नीचे भी वैसे ही करेंगे, तो अब यहाँ पे कॉमन लेंगे, यहाँ पे भी कॉस थीटा कॉमन लेंगे, कॉस थीटा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, जो कॉमन लेते हैं उससे भाग देते हैं, सिंपल आपको ये बात समझना है। कॉस थीटा हमने कॉमन लिया इन दोनों के लिए, तो इन दोनों में कॉस थीटा से भाग देंगे, तो यहाँ पे देखिए टू पहले से ही है, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा साइन और बटे में कॉस, तो साइन थीटा बटे में कॉस थीटा, फिर प्लस है तो प्लस, यहाँ पे देखिए कॉस थीटा हमने कॉमन लिया तो कॉस से कॉस कट गया, ठीक है ना, जब कॉस से भाग देंगे तो कॉस थीटा से कॉस थीटा कट गया, क्या बचा तीन बचा, ठीक। यहाँ पे देखिए कॉस थीटा से यह कॉस थीटा कट गया, यह क्या हो जाएगा आपका, यह हो जाएगा आपका साइन बटे कॉस क्या हो जाता है टेन हो जाता है, तो टू टेन थीटा माइनस थ्री बटे में यहाँ पे क्या हो जाएगा टू टेन थीटा, यह भी हो जाएगा साइन बटे कॉस टेन, तो टू टेन थीटा प्लस थ्री। हमें टेन थीटा का मान ज्ञात है, तो अब यहां से मान रख देंगे, देखिए मान रख देंगे दो गुणे टेन थीटा का मान क्या है चार बटे तीन माइनस तीन, ठीक है, बटे में टू टेन थीटा प्लस थ्री, तो टू मल्टीप्लाई टेन थीटा का मान है चार बटे तीन प्लस तीन, ठीक है। अब इसको और हल करते हैं, तो देखिए यहां से क्या हो जाएगा चार दूनी आठ, ये हो जाएगा आठ, और यहां पे देखिए इसका इसमें गुणा हो जाएगा तो तीन तिरी के नौ, तो आठ माइनस नौ बटे में तीन, ठीक है। यहां पे भी वही, यहां पे हो जाएगा आपका, देखिए यहां पे इसका जो है यहां पे भी वैसे ही देखिए तीन दो, यहाँ पे चार दूनी आठ, चार दूनी आठ और तीन तिरी के नौ, तो यह हो जाएगा आपका यहाँ पे चार दूनी आठ और तीन तिरी के नौ, तो नौ और आठ यहाँ पे हो जाएगा आठ और प्लस नौ बटे में तीन, यहाँ तीन से तीन तो कट जाएगा, आठ में से नौ गया तो माइनस एक अब बटे में आठ और नौ सत्रह, यहाँ बटे में सत्रह, और यही आपको दिखाना था, ठीक है ना। तो यही आपका देखिए राइट हैंड साइड में यहाँ पे है, तो अब यहाँ पे लिख देंगे बराबर राइट हैंड साइड, या यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं, अतः लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। यही आपको सिद्ध करना था, तो यह हमने सिद्ध करके दिखा दिया। आइए अगले प्रश्न को, और यह इस Video का अंतिम प्रश्न, प्रश्न नंबर 25 है। यदि टेन थीटा बराबर चौबीस बटे में सात, तो सिद्ध कीजिए कि sine theta minus cos theta बटे में sine theta plus cos theta बराबर सत्रह बटे में इकतीस। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी पिछले प्रश्न की तरह हमें क्या दिया हुआ है, देखिए दिया है यहाँ पे टेन थीटा बराबर चौबीस बटे में सात। देखिए इस प्रश्न को हम ऐसे भी हल कर सकते हैं, जो ऊपर वाला भी प्रश्न था उसको भी और इसको भी, कि यहाँ पे एक समकोण त्रिभुज बनाएं और यहाँ पे दो भुजाएं दी हुई हैं, तीसरी भुजा इसकी सहायता से ज्ञात कर लें, उसके बाद साइन और कॉस का मान ज्ञात कर लें और इसमें मान रख दें और उसको हल कर लेंगे तो राइट हैंड साइड के बराबर हो जाएगा। यह हमने शॉर्ट मेथड बताया है ताकि इससे आप आसानी से हल कर लेंगे और छोटे में काम हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे टेन थीटा का मान दिया हुआ है, हमें सिद्ध क्या करना है, देखिए सिद्ध करना है हमें sine theta minus cos theta बटे में sine theta plus cos theta बराबर सत्रह बटे में इकतीस। ठीक है, अब यहां से देखिए, यहां से हम लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं यहां से देखिए, तो लेफ्ट हैंड साइड लेकर और इसको हल करते हैं। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड बराबर sine theta minus cos theta बटे में sine theta plus cos theta. अब यहाँ पे, यहाँ पे भी पिछले प्रश्न की तरह हम कॉस थीटा को कॉमन ले लेंगे, तो यह साइन बटे कॉस हो जाएगा नीचे भी और ऊपर भी, तो वहां से वह टेन थीटा के रूप में बदल जाएगा, वहां से टेन थीटा का मान रख देंगे। तो यहाँ पे कॉस थीटा को कॉमन लेते हैं, देखिए कॉस थीटा जो कॉमन लेते हैं इन दोनों पदों के लिए लिए हैं तो उसमें कॉस थीटा से भाग देंगे। तो यहाँ पे देखिए साइन, साइन थीटा बटे में कॉस थीटा माइनस, यहाँ पे कॉस थीटा में कॉस थीटा से भाग देंगे तो क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप समझ गए होंगे। अब देखिए यहाँ पे भी कॉस थीटा कॉमन लेंगे हर के लिए, तो यहाँ पे कॉस थीटा जब कॉमन लिए तो यह क्या हो जाएगा, देखिए साइन है, कॉस कॉमन लिए तो कॉस से भाग देंगे, यानी साइन थीटा बटे में कॉस थीटा, साइन थीटा बटे में कॉस थीटा माइनस, यहाँ पे, यहाँ पे प्लस है तो प्लस, ठीक है, कॉस से कॉस में भाग देंगे तो वन आ जाएगा। ठीक, अब यहाँ पे देखिए कॉस थीटा से कॉस थीटा कट गया, साइन बटे में कॉस, तो यह क्या हो जाता है आपका टेन थीटा माइनस वन बटे में यहाँ पे भी tan theta plus one, tan theta plus one, मान रख देते हैं। टेन थीटा का मान क्या है, चौबीस बटे में सात माइनस एक बटे में चौबीस बटे में सात और प्लस एक। ठीक, तो 24 बटे में सात, अब यहां से इसका इसमें गुणा हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा आपका 24 माइनस सात और बटे में सात, यह हो जाएगा आपका 24 प्लस सात बटे में सात। सात से सात क्या हो गया, कट गया। 24 में से सात जाएगा आपका तो क्या हो जाएगा 17 बटे में 24 और सात जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा आपका 31, यानी 17 बटे में 31, ठीक है, 17 बटे में 31। और यही आपको क्या करना था, सिद्ध करना था। तो यह हो गया आपका बराबर राइट हैंड साइड, ठीक है। तो अब यहां पे लिख देंगे अतः लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड, अतः, अतः लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड, ठीक है। यही आपको क्या करना था, सिद्ध करना था। और उम्मीद करते हैं कि सभी प्रश्नों को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। इस Video में इतना ही, बाकी के जो बचे हुए प्रश्न हैं उसको हम लोग अगली Video में कंप्लीट करेंगे। और, अ, उम्मीद करते हैं कि सभी प्रश्न आपको अच्छी तरह समझ में आए होंगे। अगर Video आपको अच्छा लगा हो तो Video को लाइक शेयर कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।